Class 10th की exercise 5.3 के सेकंड सम को ट्राई करना है। बोल रहा है find the sum given below. हमारे पास सीक्वेंस दे रखी है उन्होंने। फर्स्ट सीक्वेंस है सेवन प्लस टेन का half plus fourteen up to so on plus eighty four. Student इसमें क्या है, ये ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, ये टर्म्स हमारी चल रही हैं, चल रही चल रही हैं। इसमें कहीं पर एक टर्म आ रही है 84, तो यहाँ तक, सिर्फ यहाँ तक, वैसे तो ये आगे भी चलती जा रही है, कंटिन्यू है, यहाँ तक ही हमने सम फाइंड आउट करना है कि इसके बीचों बीच जितनी भी टर्म्स आती हैं उन सभी का सम क्या होगा, ये हमको निकालना है। इन इसके बीचों बीच जितनी भी होंगी। तो सम निकालने का फॉर्मूला हमें मालूम ही है, कैसे क्या है वो सम निकालने का फॉर्मूला, पीछे हमने किया था, वो था S N is equal to N by two, okay, two A two A plus N minus one D, ये फॉर्मूला था हमारा, यही था। तो इसमें स्टूडेंट अब आप एक बात को ध्यान से देखना है कि इस फॉर्मूले को जो हमने ये लिखा था, जब मैंने बेसिक वीडियो आपको बनाई थी तो तब मैंने आपको बताया था कि जो हमारा ये फॉर्मूला है इसको हम दो तरीकों से भी लिख सकते हैं। एक तो इसे ब्रेक करके भी लिख सकते हैं, मतलब इस टू ए को हम ए प्लस ए भी लिख सकते हैं, वैसे भी निकलेगा सम। अगर वैसे नहीं तो जैसे हम करते हैं वैसे करते हैं। तो देखते हैं <clears throat> इसमें हमें क्या कुछ चाहिए। एक तो हमें ए चाहिए, ओके, एक हमारे पास डी होना ज़रूरी है, ओके, उसके बाद एन हमारे पास होना भी ज़रूरी है, एन होना भी हमारे पास ज़रूरी है। तो मतलब सबसे पहले तो हमें यही निकालना होगा ना कि ये कौन से नंबर पर है। हमें ये तो मालूम है कि ये ए वन है और ये ए टू है, ए थ्री है, ऐसे चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, कहीं पर ये आ रहा है जो नहीं मालूम, वो ए एन ही होगा, मतलब एन मतलब कुछ भी होगा, कौन से नंबर पर है, यही हमने निकाला। तो ए एन मतलब ए एन अब हमारे पास कितना है, 84 है। तो यही निकालना है कि कौन से नंबर पर है ये सबसे पहले तो। तो ये निकालने का काम हमने बहुत ही बखूबी से exercise 5.2 में किया था nth term फॉर्मूले से। तो nth term formula क्या था वो आपको अब मालूम ही होगा, वो था A N is equal to A plus N minus one D, यही फॉर्मूला था ना। तो इसमें हम सभी सब वैल्यू को फिल करते हैं। ए हमारे पास कितना है, सेवन है, डी निकालना होगा A two A two A two मतलब ये है ना, इसको स्टूडेंट सबसे पहले सॉल्व करो। टू को टेन से मल्टीप्लाई ट्वेंटी ट्वेंटी में वन को ऐड करो तो कितना बन जाएगा? Twenty one by two. D निकालना है ना तो मतलब A two minus A one मतलब अब इसको सॉल्व कर लिया, इसको सॉल्व ऐसे करते हैं स्टूडेंट अब ये दे भी देख लीजिए, टेन बाई हाफ को सॉल्व करते हैं, टू को टेन से मल्टीप्लाई, टू को टेन से मल्टीप्लाई प्लस का वन, तो नीचे टू ऐसे कैसे, तो ये हमारे पास बन गया twenty one by two, twenty one by two बन गया ना। तो मतलब ए टू हमारे पास क्या है, twenty one by two minus करना है हमने ए वन यानी seven, seven by one, LCM कर लीजिए, ये आ गया twenty one minus fourteen over two, तो ट्वेंटी वन से हमने फोर्टीन को निकाल लिया तो हमारे पास कितना आ जाएगा, सेवन बाई टू। तो मतलब डी हमारे पास कितना आ गया, सेवन बाई टू, डी हमारे पास आ गया सेवन बाई टू। एन को हमने यहाँ से निकाल लेना है, तो फिल करते हैं। ए एन हमारे पास कितना है, एटी फोर, मतलब eighty four is equal to A seven plus N minus one, D की वैल्यू सेवन बाई टू है, तो ये सेवन को इधर शिफ्ट कर दे, माइनस हो जाएगा, eighty four minus seven is equal to इधर क्या बचा, N minus one seven by two, ये है ना। <clears throat> चलो अब एटी फोर से सेवन निकालें, seventy seven is equal to, इसको हम आगे लिख लेते हैं सेवन बाई टू, और ये बन गया एन माइनस का वन। इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर दो, इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हमारे पास कितना बन जाएगा, one fifty four, one fifty four is equal to ये सेवन ऊपर और ये एन माइनस का वन। अब इसे सेवन को अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो ये आएगा one forty, one fifty four is equal to seven N minus seven. ये माइनस के सेवन को इधर शिफ्ट करें, प्लस का हो जाएगा, ठीक है, plus seven is equal to seven N, इसमें ऐड कर लीजिए, ये हमारे पास कितना आ जाएगा, one sixty one is equal to seven N, और ये साथ में जो नीचे चला जाएगा तो काट कर कितना आ रहा है, ट्वेंटी थ्री आ रहा है। तो मतलब हमारे पास जो एन की वैल्यू है वो हमारे पास कितनी आई है, ट्वेंटी थ्री आई है। तो इसका मतलब ये है, ये हमारे पास कौन से, कौन सी टर्म है, ये हमारी ट्वेंटी थ्री टर्म है। तो मतलब ए ट्वेंटी थ्री हमारा कितना जा रहा है, एट्टी फोर जा रहा है। तो कुल मिला के ये कहानी बन रही है कि वन से लेके ट्वेंटी थ्री तक जितनी भी टर्म्स हैं उसका हमने सम निकालना है। तो सम निकालने का फॉर्मूला हमारे पास ये अवेलेबल है, इसमें फिल कर दीजिए वैल्यू को। तो अब वैल्यू को फिल करते हैं यहाँ पर। सो एस एन, एन हमारे पास अब ये है, तो मतलब अब फिल कर देते हैं।
सभी वैल्यू को इसमें। So S twenty three is equal to twenty three by two. अब स्टूडेंट यहाँ से दो तरीकों से सम हो रहा है। एक तो ये तरीका है हमारे पास के यहाँ से सम दो तरीकों से हो सकता है। एक तो वो तरीका, मतलब इस फॉर्मूले में सभी वैल्यू को पुट कर दें और हम मेरे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी। और दूसरा तरीका हमारे पास ये है कि अगर हम इसको टू ए को ऐसे लिख दें ए प्लस ए, है ना, तो प्लस दूसरा रह जाएगा एन माइनस वन डी, ये लिख दें। मैंने बेसिक वीडियो में ये बात बताई थी। इसका तो हमारे पास फॉर्मूला होता है, कौन सा फार्मूला होता है, ए एन का। ये ए एन का फॉर्मूला है ना, ये देखिए A plus N minus one D, ये फॉर्मूला किसका, ए एन का है, ए एन का। तो ये तो हमारे पास ए एन ही हो गया। अब ये जो ए बची इसको ऐसे लिख दे ए प्लस, ठीक है, मतलब फॉर्मूला छोटा हो गया। तो twenty three by two is equal to S twenty three. अगर आप यहाँ पर एन ए डी की वैल्यू फिल करके सम को निकालते हो तो आंसर यही आने का। अगर थोड़ा सा मतलब शॉर्टकट मारना है आपको, इजी वे में करना है, तो क्या करें, टू ए को ब्रेक कर दें, ए प्लस ए लिख दूं, ठीक है, बाकी सभी के वैसे के वैसे। अब ये फॉर्मूला हमने 5.2 एक्सरसाइज में बहुत अच्छे से किया था कि A plus N minus one D जो फॉर्मूला है वो किसका है, ए एन का है। ये देखिए ये फॉर्मूला किसका है, ए एन का है। तो मतलब इसको ये जो है A plus N minus one D, इसको हम क्या लिख दें, ए एन ही लिख दें, ए एन लिख देंगे क्योंकि यहाँ से वैल्यू निका, निकालना ईजी है, क्योंकि ए एन की वैल्यू तो हमारे पास पड़ी ही है, कितनी दिख गया, 84 पड़ी है, यहाँ पर फिल कर देंगे। तो मतलब ये क्या हो गया, 84 प्लस ए की वैल्यू कितनी है, सेवन, सेवन, ओके, और ये 23 by two is equal to S twenty three. अगर आप इसमें फिल करते तो बहुत लंबा चले जाना था सम, ठीक है, तो ऐसे आप शॉर्टकट तरीके से कर सकते हैं। तो अब इसको सॉल्व कर लें, ये हमारे पास बन गया 91 और ये 23 बाई टू मल्टीप्लाई हो जाएगा is equal to S twenty three. तो सॉल्व करें, 91 को मल्टीप्लाई किया 23 से, ये हमारे पास आएगा 2093 ओवर टू। अब ये 2 से डिवाइड डेसिमल में होगा, सॉल्व कीजिए ना कीजिए यहीं पर ही छोड़ सकते हैं आप, वैसे सॉल्व करना होता है तो कर सकते हैं आप सॉल्व, वैसे भी करना हो तो, नहीं भी करोगे चल जाएगा। तो बट अच्छा इसी में है कि आप सॉल्व करके ही दें, इसे डिवाइड करें, इसे डिवाइड करने के बाद इसका रिजल्ट दें, ये हमारे पास आएगा, हमारे पास आएगा 1046 का हाफ आएगा, मतलब डॉट फाइव भी लिख सकते हैं आप, ट्वेंटी डेसिमल फाइव भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा एग्जैक्ट आंसर है इसका।
Sum number two ditto copy है फर्स्ट नंबर सम का, जो बच्चे साथ में कर रहे हैं मेरे से पहले निकालने की कोशिश करें, और जिन्हें सम नंबर फर्स्ट समझ में नहीं लगा वो सेकंड को एक बार दोबारा समझे, इजी समझ में लगेगा सब कुछ। तो यहाँ पर ए वन कितना है थर्टी फोर, ए टू कितना है थर्टी टू, चलता जा रहा है। इसको पहले मालूम करना होगा ये क्या है, तो ये हमारे पास लास्ट टर्म ही हुई एक हिसाब की जो हमारे पास दी रखी है, मतलब ए एन कितना दे रखा है टेन। तो पीछे वाले सम की तरह सबसे पहले हमें ए निकालना होगा, सॉरी एन निकालना होगा। तो यहाँ से डी, डी कितना आ रहा है थर्टी टू से थर्टी फोर निकाले हैं तो कितना आएगा माइनस का टू, तो डी की वैल्यू कितनी आएगी माइनस का टू, ए की वैल्यू पड़ी हुई है, एन की वैल्यू वहीं से ही निकालनी है जैसे पीछे निकाली थी इस फॉर्मूले को यूज़ करके। सो ये फॉर्मूला अब यहाँ पर आप लिख लेना, मैं नहीं लिखता, यहाँ से यूज़ कर रहा हूँ। A N ten is equal to A thirty four plus N minus one D minus का टू। इस थर्टी फोर को इधर शिफ्ट कर रहा हूँ मैं तो माइनस का हो जाएगा ten minus thirty four is equal to N minus one minus two. तो ये हमारे पास कितना आ गया माइनस का ट्वेंटी फोर, ये माइनस के टू को आगे शिफ्ट कर रहा हूँ, माइनस का टू एन माइनस वन। तो यहाँ से साथ में लगा हो डिजिट नीचे चला जाता है, तो ये माइनस का ट्वेंटी फोर ओवर माइनस का टू, तो ये कटोगे माइनस माइनस कटोगे तो ये कितना बन रहा है twelve is equal to N minus one, ये वाला इधर रह गया। ये हमारे पास क्या बना है twelve is equal to N minus का वन, तो ये माइनस का वन उधर शिफ्ट करता हूँ प्लस का हो जाएगा। So twelve plus one is equal to N, मतलब एन की हमारे पास वैल्यू कितनी आ गई थर्टीन। तो मतलब हमारे पास जो ए थर्टीन है वो कितना चल रहा है टेन चल रहा है। तो अब हम सम निकालना है हमने, तो फॉर्मूला हमारे पास मालूम ही है, ये फॉर्मूला है। एक बार फिर से यहाँ पर जो मैंने किया था ना ये वाला, मैं फिर से करके बता रहा हूँ, ईजी समझ में आएगा। तो एस एन निकालने का फार्मूला हमारे पास क्या है, N by two, two time A है, उसमें ऐड करना है एन माइनस वन और चल रहा है डी से मल्टीप्लाई। इसको हम टू ए को ऐसे लिख सकते हैं, ए प्लस ए लिख सकते हैं ना, तो बाकी जो है वो है ही है N minus one D, okay, और इधर एन बाई टू चल रहा है एस एन।
तो अब स्टूडेंट आप देख सकते हैं कि ये जो टर्म्स चल रही है, ये वाली जो है a plus n minus one d, ये हमारे पास फॉर्मूला था। किसका फॉर्मूला था? ए एन का। यही है ना सब कुछ, ए एन का फॉर्मूला था। मतलब इसको अब मैं क्या लिख सकता हूँ, ए एन लिख सकता हूँ इस सभी को। सो मतलब ए एन और प्लस और ये a is equal to n by two, sorry A n by two, इसके बार बार चल रहा है n by n by two is equal to S n, ठीक है। तो इसमें सभी वैल्यू को फिल करें। एन की वैल्यू आपने निकाली थर्टीन, सो मतलब S thirteen is equal to thirteen by two, A की वैल्यू कितनी है thirty four, thirty four plus A N कितना है टेन, सो मतलब टेन। अब इसको सॉल्व करें तो ये हमारे पास बनता है, ये हमारे पास बनता है S thirteen is equal to thirteen by two, ये कितना बन रहा है फोर्टी फोर इंटू फोर्टी फोर, तो ये कट हो रहा है ट्वेंटी टू पर, थर्टीन को मल्टीप्लाई करना है ट्वेंटी टू से, तो हमारे पास आएगा टू हंड्रेड एट्टी सिक्स। सो मतलब एस थर्टीन हमारे पास कितना आ रहा है टू हंड्रेड एट्टी सिक्स। तो ऐसे सम हमारा ये कंप्लीट हुआ। सेकंड के लास्ट सम को कर रहे हैं, यहाँ पर पहले थोड़ा सा घुमा फिरा कर उन्होंने ये कर दिया है, तो हमें ये मालूम ही है कि प्लस माइनस माइनस ही होता है। तो सबसे पहले इसे सॉल्व कर ले, माइनस का फाइव, माइनस का एट, माइनस का इलेवन, और ऐसे चल रहा है चल रहा है चल रहा है चल रहा है, ये बन रहा है माइनस का टू थर्टी, मतलब ऐड हो रहे हैं, ठीक है, ये ऐड हो रहे हैं, तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं। अब ये माइनस नहीं हो रहे, ऐड हो रहे हैं, ये टर्म्स जो है ना वो ऐसे भी लिख सकते हैं हम, ऐसे लिखी भी आ सकती है आपको एग्जाम में, तो मैंने लिख दी। तो यहाँ पर ए हमारे पास कितना है, माइनस का फाइव है, और ए टू कितना है हमारे पास, माइनस का एट है, और यहाँ पर ये इसको मालूम करना है, मतलब ए एन हमारे पास कितना है, माइनस का टू थर्टी है। ओके, तो सबसे पहले डी निकालते हैं। डी माइनस एट में माइनस करना है माइनस फाइव, माइनस एट में माइनस करना है ये माइनस का फाइव, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, तो ये कितना बन जाएगा माइनस का थ्री। सो डी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, माइनस का थ्री आ गई। ओके, डी की वैल्यू पड़ी है, ए की वैल्यू पड़ी है, एन की वैल्यू निकालनी है। अब ये भी किया nth term फॉर्मूले से। So A N is equal to A plus N minus one D, यही है। वैल्यू को फिल करें, ए एन ये माइनस का two thirty is equal to A minus का five plus N minus one D minus का थ्री।
ये माइनस के फाइव को इधर शिफ्ट करो, प्लस का हो जाएगा। इधर क्या बचा ये, अब ये कुछ बच गया ना, माइनस के थ्री को आगे शिफ्ट कर दो जैसे पहले करते थे, ऐसे हो गया, ठीक है। तो ये प्लस माइनस माइनस होगा, ये बन गया माइनस का two twenty five is equal to, जो साथ में होता है वो नीचे चला जाता है, साथ में जो होता है वो नीचे चला जाता है ना, तो ये आगे करते हैं, चलो एक बार ऐसे ही लिखते हैं। अब जो साथ में है वो नीचे, एन माइनस वन जो नीचे चला गया, ये बन गया माइनस का टू ट्वेंटी फाइव बाय माइनस का थ्री, माइनस माइनस कट हो गए, और ये काट कर कितना आ रहा है seventy five. So seventy five is equal to N minus का वन, ये माइनस का वन दूसरी साइड शिफ्ट करते हैं प्लस का हो जाएगा। So seventy five plus one is equal to N, मतलब एन की वैल्यू कितनी आ गई सेवेंटी सिक्स आ गई। ओके, अब सम निकालना है। सम निकालने का फॉर्मूला अब आपको मालूम ही हो गया होगा, वो क्या था, S N is equal to N by two, two A plus N minus one D, यही है ना। तो ये जो है इसे ब्रेक करते हैं, ए प्लस ए लिख दिया plus N minus one D लिख दिया, ओके, और ये बाहर एन बाई टू चल रहा है, इक्वल चल रहा है एस एन के। हमारे पास अब ऊपर ही किया है, ये तो फॉर्मूला बनता है ना, ये फॉर्मूला बनता है कि इसका ए एन का, ठीक है। तो इसको हम लिख देंगे ए एन प्लस ये ए और क्लोज, फिर एन बाय टू इक्वल चल रहा है एस एन के। वैल्यू को फिल करें, ए एन कितने है हमारे पास, माइनस का टू थर्टी, सो ये माइनस का टू थर्टी, अब ये प्लस तो रहेगा नहीं क्योंकि माइनस हो गया। ए कितना है हमारे पास, माइनस का फाइव, माइनस का five bracket close, N by two, seventy six by two, seventy six है ना, तो by two is equal to N seventy six. तो अब सॉल्व कर लें, ये बन रहा है हमारे पास thirty eight, so S seventy six is equal to thirty eight multiply minus minus plus होगा, तो ये कितना बन गया <coughs> टू थर्टी फाइव माइनस का टू थर्टी फाइव, <coughs> सॉरी निशान जो है, SIMPLE जो है वो माइनस का ही आता है, तो इनको मल्टीप्लाई करें। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे पास आएगा माइनस का एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड थर्टी। तो ऐसे सम हमारा स्टूडेंट कंप्लीट हुआ। सम समझ में लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you so much.